कि नमस्कार हद्राबाद शहर में जैसा कि आप लोग जानते हैं हम लोग औपरेशन मुसकान और औपरेशन समाईल एक स्पेशल ड्राइव हर साल दो बार करते हैं हद्राबाद शहर में हमारे पूरे तिलंगाना स्टेक में हमारे गवर्मिंट का एक कमिटमेंट है खास करके उनके लिए जो कमजोर हैं, जो गरीव हैं, जिनके उपर किसी का प्रोटेक्शन साइद उतना अच्छा नहीं है और इस कैटेग्री में सबसे पहले हमारे छोटे-छोटे बच्चे आते हैं पिछले पांच साल से जो एक्सेसाइज हमारे गवर्मेंट के तरफ से जो इनिशियेटिव लिया गया है उसके तहट अभी तक 4624 बच्चों का रेस्क्यू हुआ और इस बार ऑपरेशन मुस्कान 5 जो की जुलाई मन्थ एक तारीक को शुरू हुआ और इस ऑपरेशन के तहट हमारे सिटी पुलीस में 17 टीम्स हेड़ेट बाई सब इंस्पेक्टर रैंक ऑफिसर्स वो पूरे एक महीने 24 आवर्स को लोग मेहनत किये और इस एक महीने के ऑपरेशन में 445 चिल्रेन बच्चों का रेस्क्यू हुआ जिसमें 407 लड़के हैं और 38 लड़कियां हैं 51 बॉइस को साइदाबाद में जो रेस्क्यू हुम है वहां भेजा गया और 13 गर्ल्स लड़कियों को निम्बोली गड़ा में जो रेस्क्यू हुम है वहां भेजा गया 356 बॉइस और 25 गर्ल्स को उनके पेरेंट्स को वापस उनकी जिम्बारी दी गई और 429 बच्चों को ओप्रेशन स्माइल जो की जैनवरी में हुआ था उसके तहत रेस्क्यू किया गया था तो टोटल अभी तक इस साल 874 is the figure इसमें अभी तक 7 cases भी book हुए हैं जिसमें की auto mechanic, building contractor, aquarium shop owner, matching center, bandle shop owner, chicken center इन लों के खिलाफ case book हुआ Child labor act के तहट ये case book हुआ है और अब जहां तक fine का सबाल है तो अभी तक 18,70,000 रुपए से जादा का fine collect हुआ आप लोगों को मालूम होगा कि ऐसे मौके में हमारे उपर ज़्यादा जिम्मेवारी बनती है कि खास करके ऐसे बच्चे जो schedule cast और schedule tribe के group से आते हैं उनके प्रतियापकी और हमारी एक collective responsibility है ज़्यादा ध्यान देने के लिए और ऐसे में six SC children और three ST children उसकी अलावा 31 children को residential school में भी admit कराया गया है इसके साथ जैसा कि आप लोग जानते हैं इस तरीके का school uniform, school bags, books, stationary ये सब भी उनलोग को दिया गया तो आजकल ये जो पूरा effort हुआ है इसमें मैं खास करके मीडिया से request करूँगा कि आप लोग इस तरह का जहां भी activities report हो आप उनको local police station को बताएं जो बहुत सारे work places में बच्चे मिले हैं उनमें bike mechanic, cloth shop owner, hotel server, waiter, general stores, bag making, cold storage, gold shop, auto works, spare parts, bangles, painting shop, stationary shop और इस तरह के बहुत से जगा में वो लोग activities कर रहे थे तो ये हमारा और आपका एक collective responsibility है और आज इस मौके पे खास करके हम ये पूरे हमारे city police के जो team है 17 members जो हमारे sub inspectors हैं उनको उनके leader उनको पूरे शहर के तरफ से इन सब बच्चों के तरफ से इनके parents के तरफ से और पूरे government के तरफ से मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ Hearty congratulations to them Thank you अब A1 Township चिविला और मुईनाबाद के दर्मियान में रोड से 1.3 किलोमेटर आबादी से लगा हुआ तमाम development के साथ जहां आप अपना घर बना के रह सकते हैं जो है बिलकुल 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 आबादी से लगा हुआ चार लाख में 100 गज का plot, drainage, electricity, footpath, BT road, college, bus stop जैसी तमाम सहूलियतें दस्तयाब हैं आपका ये छोटा सा investment आपका और आपके बच्चों का मुस्तक्बिल बदल सकता है मजीद मालूमात के लिए हमें call करें अड्रेस पिलर नमबर 235 अपोजिट फिशर्स डिपार्टमेंट राजिंद्रनगर हैदरबाद कॉंटेक्ट 7799603838 तो यहां पर रेट करर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे क्लिक करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए जिससे आपको ताजा ताजा अपडेट मिलती रहें